हाई लो दोस्तों आप लोग कैसे हैं उमीद है कि आप लोग अच्छे होंगे जैसा कि आप लोग जानते हैं बहुत दिनों से कर रहे थे बक्तियारपूर काजपूर ब्रीच का अपडेड देने के लिए आज हम लोग बक्तियारपूर के अठमल गोला के पास आये हुए हैं और यहां से आपको दिखाएंगे बक्तियारपूर ताजपूर ब्रीच का काम कहा तक हुआ और कब तक चालू हो जाएगा आप हमारे पीछे देख सकते हैं यहां पर मट्टी भढ़ने का भी काम चल रहा है अभी हम लोग एनेश 31 पर हैं अठमल गोला के पास आप देख सकते हैं इस साइट में पाइलिंग का काम चल रहा है और यह वाला जो रोड है पुरानी बैपास एनेश 30 इस साइट का बक्तियारपूर मेंटोन और पटना की और निकल जाएंगे वहीं आप इस साइट से बार निर्मान हो रहा है और उस साइट आप रोड के देखेंगे तो उस साइट भी पीलस अब का निर्मान हो रहा है उस साइट जाट कल्यानपूर गाउं के पास रायमपूत्र एगा और बक्त्यादपूर मुकामा फोल लाइन में भी कनेक्ट होगा चले फिर पहले आम लोग ग दो पिलर्ष टेवल का निर्मान हो रहा है चलिए फिर आगे चलते हैं और आगे से आपको काम दिखाते हैं जब हम लोग यहां पर पीछली बार आये थे तो इस जगा पर बहुत ही ज़्यादा पानी भरा हुआ था बार का पानी भरा हुआ था लेकिन अभी आप देखेंगे तो पानी बहुत कम हो चुका है गंगा नदी का पिछली बार तो बहुत ही ज़्यादा यहां पर भरा हुआ दोनों साइड, इस साइड भी आप देखेंगे तो और यहां पर आप देख सकते हैं, लाउंचर माशिन रखा हुआ और कुछ लाउंचर माशिन गारी पर रखा हुआ जो दूसरे जगा ले जाया जा रहा है यहां से उठा कर चलिए फिर आगे चलते हैं और आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर कंट्रक्शन का काम थोड़ा बहुत स्टार्ट हो चुका आगे कुछ परकर लगे हुए हैं इस जगा पर और यही सामने यहां पर देखेंगे तो दो पिलर्स पर लाँचिंग का काम हुआ था जो तो यहां पर जो लाँचिंग किया गया था वो भी तूटकर गिर रहा है आप देख सकते हैं और आगे भी देखेंगे तो एक पिलर्स पर लाँचिंग का काम हुआ था जो तूटकर गिर रहा था पिछली वर जो हम लोग यहां पढ़ा थे पानी बहुत ही ज्यादा भरा हुआ था और यही से नव चल रहा था जो यहां से लोग समस्ति पूर जा रहा है था इसी जगह से नव पर चहर कर जा रहा थे लेकिन इसमार गंगा नदी का जलस्तर बहुत ही ज्यादा घड़ चु गया था लेकिन आज 2024 हो चुका है तेरा साल हो चुका लेकिन अभी तक यह ब्रीज बनकर तयार नहीं हुआ यह बिड़मना है कि अब तक यह ब्रीज बनकर तयार नहीं हुआ तेरा साल हो चुका था अब तक तो इसे बनकर कपको तयार हो जाना चाहिए था और गारियां दोड़ने लगती लेकिन अभी तक नहीं हुआ है आप हमारे पीछे देखेंगे तो दो किरान लगा हुआ कुछ लॉंचर मसिन रखा हुआ वहाँ बक्तियारपूर ताजपूर ब्रीज के अब सर्फेस पर काम फिर से श्टार्ट हो गया है आप देख सकते हैं और बक्तियारपूर ताजपूर ब्रीज की लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई 5.5 किलो मीटर है और इसके जो दोनों सिरो पर रोड होने वाला है उसकी लंबाई लगभग 45 किलो मीटर होने वाली है आप यहां पर देखेंगो तो यह बहुत पहले ही काम हुआ था जो लोगों को काफी परिशानी होती गंगा नदी पार करने में बहुत ही ज्यादा मुश्किल होती लोगों को 9 के सहारे आते जाते हैं आप देख सकते हैं यहां पर अभी काम स्टार्ट हुआ है यह देखें वहीं यह वाला तो तूप चुका और इससे तोर कर फिर से बनाया ज हो उपर में काम स्टार्ट हो चुका यहां पर बक्तारपुर ताजपुर ब्रीज का इस जगह पर आप देखेंगे तो यहां पर अभी काम स्टार्ट हो चुका वह भी ब्रीज की उपर काम स्टार्ट नहीं हुआ नीचे ही सर्फेस पर काम चल रहा है वह भी कुछ बरकर हुआ था और उसके बाद नहीं हुआ था इसके बन जाने के बाद तो लोगों को काफी आराम हो जाता और उत्तर विहार से दखिन विहार की दूरी भी घड़ जाते हैं उत्तर विहार से दखिन विहार जाने के लिए या दखिन विहार से उत्तर विहार आने के लिए लोगों क बहुत ही ज्यादा कटनाई होती है लेकि इसके बन जाने के बाद लोग आसानी से समस्तिपूर से बक्तियादपूर का सफर कर पाएंगे कुछ मिंटों में आप देख सकते हैं यहां पर भी अभी लॉंचिंग का काम स्टार्ट होने वाला है और आपको बता दें कि गाधी शे जावादा बिहार सरीफ उन लोगों को लिए तो और भी ज्यादा आराम हो जाता है यह जाते हैं राजेंदर शेतु के सारे लेकों की जाते है गांधी शेत्व के सारे जिससे ज्यादा दूरी तै करने पड़ती है लेकिन इसके बन जाने के बाद वो सीधे बक्तियारपूर के अथमल गोला होते हुए समस्ति पूर की और निकल जाते हैं और उस सेट से उत्तर विहार की किसी भी डिश्टिक में पहुँच जाते हैं उत्तर विहार वाले लोगों को भी आने में आराम हो जाता वो बक्तियारपूर आ जाते हैं इस ब्रीज के माध्यम स और आसानी से वो दखिन विहार में किसी भी एरिया में आ जा सकेंगे इस ब्रीज के बन जाने के बाद लेकिन तिरा साल बीच चुका अभी तक बन कर कंप्लीट नहीं हुआ बस यह राजनितिक मुद्दा ही रह चुका जब भी एलैक्षन होता हो तो सत्ता पच्छो या भी पच्छो हरवार यह मुद्दा उठता लेकिन एलैक्षन खतम होते ही फिर यह मुद्दा बैढ जाता और लेकिन अब देख सकते हैं यहाँ पर सर्फेस पर काम फिर अस्टार्ट हो चुका देखें या दोए अच्छबिस तक अब टार्गेट रखा गया बनने का बनकर तयार होता है कि नहीं लेकिन अब आप देखेंगे तो यहाँ पर काम जमीनी अस्तर पर चालू हो चुका अभी तो ब्रेज के उपर में काम अस्टार्ट नहीं हुआ लेकिन नीचे काम अस्टा है है हम लोग उसके बाद आगे गंगा नदी आजाएगा तो हम लोग गंगा नदी तक नहीं चलेगे क्योंकि आप देख रहे होंगे तो यहाँ पर पीलर्स का काम बहुत पहले ही हो चुका है पहले वीडियों भी हमने दिखाया था कि काम हो चुका उसके आगे काम नहीं काम चल रहा, launcher machine को fit किया जा रहा है, denting painting का काम चल रहा, आप NH-31 पर भी आपको दिखा हैं, वहाँ पर भी मट्टी भरने का काम चल रहा, मतलब कि अब जो पक्तियारपूर, ताजपूर बिरिज के काम में रफ्तार पकर चुका है, आप देख सकते हैं, इसके बन जाने के हम बाकर है, इधर आप देखेंगे, तो इस side में support structure को बनाया जा रहा है, देख सकते हैं आप, वहाँ पर support structure कोि बनाया जा रहा है, और इसे बड़े बड़े गारियों के माद्हया हम से लाइजाए गा, और इसी pillar में connect किया जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर, अब भी हम लोग लगभग दो किलोमीटर पैदल चल कर यहां तक आ चुके हैं लेकिन चलिए फिर आब हम लोग रिटर्न चलते हैं अब आपको एनेश-31 से दखिन साइड काम दिखाएंगे जहां पर रैंप को उतारा जा रहा है चलिए फिर चलते हैं वहां पर अभी अठमल गोला के एनेश-31 के दखिन साइड में खरे हुए है जहां पर बक्तियारपूर ताजपूर ग्रीच के रैंप को उतारा जाएगा आप देखेंगे तो यहां पर दो पीलर्स के पाइलिंग का काम चल रहा है जिसका निर्मान कारिय बहुत ही तेजी में यहां पर चल रहा वही इस साइड में ही वह रैंप को उतारा जाएगा आगे जाकर कल्याहनपूर गाउंगा वही पर यहां रैंप उत्रेगा और आप यहां पर देखेंगे तो अभी मट्टी बढ़ने का काम चल रहा है यह देख सकते हैं यहां पर मट्टी बढ़ने का काम बहुत ही तेजी में आपर मट्टी बढ़ने का काम चल रहा है देखेंगे तो वहां पे एक फूल भी बन रहा है जो फूल बन रहा है उसके नीचे ते एक रोड क्राउस होता है इसलिए फूल बनाया जा रहा है रेल्वे लाइन क्राउस होने वाला वो रोड है देख सकते हैं आपर मट बढ़ने का काम बहुत ही तेजी में चल रहा है इस एरिया में आप देख सकते हैं आप इसी के साथ इस वीडियो को यहीं सब करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नहीं है, लेकर प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेर करें, कॉमेंट करें, आंक्यू